नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे डायबिटीज़ के मरीज़ नाश्ते में क्या खाएँ। दोस्तों, डायबिटीज़ एक गंभीर बीमारी है जिसे खान पान और लाइफस्टाइल में बदलाव करके कंट्रोल किया जा सकता है। आपके सुबह के नाश्ते का असर आपके ब्लड शुगर लेवल पर पड़ता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप अपने दिन की शुरुआत अच्छे नाश्ते से करें। तो आज हम आपको बताएँगे कि कुछ हेल्दी फ़ूड ऑप्शंस के बारे में जिन्हें डायबिटीज़ मरीज़ Breakfast में खा सकते हैं। तो पहला ऑप्शन है मल्टीग्रेन इडली। इडली खाने में स्वादिष्ट और हल्की होती है। इसे आप डायबिटीज़ में खा सकते हैं। इसमें तेल की ज़रूरत नहीं होती, जिससे ये एक हेल्दी ऑप्शन बन जाता है। आप ज्वार, बाजरा, ओट्स, मेथी दाना और गेहूँ के आटे का यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ अपनी पसंद की सब्ज़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है बेसन चीला। आप अपने नाश्ते में बेसन चीला भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि आप बेसन कम मात्रा में लें और इसमें हरी सब्ज़ियाँ ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करें। इसमें आप नमक और तेल की मात्रा का भी कम इस्तेमाल करें। तीसरा ऑप्शन है ऑमलेट। अंडे में आप हरी सब्ज़ियाँ और सादे ओट्स मिलाकर एक हाई प्रोटीन ऑमलेट बना सकते हैं। इसका सेवन डायबिटीज़ रोगियों के लिए फ़ायदेमंद है। चौथा ऑप्शन है स्प्राउट्स। अंकुरित अनाज में प्रोटीन और कई न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। आप इसमें खीरा, प्याज और शिमला मिर्च लेकर ऊपर से हल्का सा नींबू डालकर इसे Breakfast में खा सकते हैं। तो है ना ये ऑप्शंस टेस्टी और हेल्दी? तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें, लेकिन अपने डॉक्टर से भी इस बारे में ज़रूर कंसल्ट करें। तो दोस्तों, फ़िलहाल आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं इसी तरह के और भी वीडियोस के साथ। Till then bye bye, thanks for watching.